सभापती जी मैं आपकी अनुमती से भारतिय नागरिक श्रीकुलभूशन जाधव की पाकिस्तान में गयर कानूनी हिरासत के संबंध में हाल ही में हुए घटना क्रम के बारे में सदन को अवगत कराना चाहती है। जैसा कि सदन को पता है कि 25 दिसंबल 2017 को श्रीजाधव की माँ और पत्नी ने उनसे इसलामाबाद में मुलाकात की। ये मुलाकात राजनाइक माध्यमों से तए कराई गई थी। सभापती जी अप्रेज 2017 में मैंने इसी सदन में एक वक्त भी दिया था जिसमें श्रीजाधव की सुरक्षा और कल्याण के लिए और उनको गेर कानूनी हिरासत से मुक्ट कराने के लिए सरकार की इच्छा शक्ति को प्यदर्शित किया था। सदन को ये पता है कि उसके बाद हमने अंतर राष्ट्रिय नयायल यानि इंटरनेशनल कोर्ट अफ जेस्टिस में श्री जाधव के पक्ष में एक याचिका दायर की और इस याचिका के फलस्वरू हम अस्थाई तोर पर उनके मृत्युदंड को रुकवाने में सफर रहे है सभापती जी ये मृत्युदंड श्री जाधव को पाकिस्तान की सेन अदालत द्वारा एक उपहसासपद तरीके से यानि फार्सिकल तरीके से चलाए गए मुकब्मे में सुनाया गया था श्रीजाधव के जीवन पर मंडरा रहे खत्रे को अभी टाल दिया गया है आईशी जे की जज्जमेंट के द्वारा और अब हम और ज्यादा आधिक मजबूत तरकों के आधार पर आईशी जे इंटरनेक्शनल कोर्ट अब जस्टिस के द्वारा उन्हें स्थाई रहत दिये का प्रयास कर रहे हैं माननिय सभापती महोदै सदन को मैंने ये भी बताया था कि इस मुश्किल की घड़ी में हम उनके परिवार से निरंतर संपर्क बनाई हुए हैं इसलिए ये स्वाभाविक था कि हम उनके परिवार के सदस्यों की शिजाधव से मिलने की इच्छा पूर के चलते इस महीने पाकिस्तानी अधिकारियों ने शिजाधव को उनकी मा और पत्नी से मिलने के लिए अपनी स्विक्रती दे दी सभापती जी ये भेंट आगे की दिशा में बढ़ने वाला एक कदम साबित हो सकती थी लेकिन अत्यंत खेद का गुशे हैं कि इन दोनों देशों के बीच बनी सहमती से हटकर इस मुलाकात का आयूजन किया गया बाइस महीने बाद एक माँ की अपने बेटे से और एक पत्नी की अपने पती से होने वाली भावभरी बेट को पाकिस्तान ने एक प्रापिगंडा के हत्यार के रूप में इस्तेमाल किया सभापती जी परसों विदेश मंत्राले ने इस संबंद में अपनी स्थिती सारवजनिक त्वार पर सपष्ट की थी और कल इस मुलाकात से उपजी आपत्तियों को हमने राजनिक माध्यमों के जरिये पाकिस्तान को भी बटा दिया है उन में से कुछ का उलेक मैं सदन में करना चाहूंगी सबसे पहला सभापती जी हमारे बीच ये सपष्ट समझाता था कि मीडिया को शिजादव की मा और पत्नी के नजदिक आने की अनुमती नहीं दी जाएगी लेकिन पाकिस्तानी प्रेस को ना केवल परिवार के समी पाने का मौका दिया गया बल्कि उन्हें तरह तरह के अप्षब्दों से संबोधित करके परेशान किया गया काने उलहने दिये गए उन पर जूटे आरोप लगाए गए और उनके सामने शिजादव को जबरन आरोपी सिद्ध करने का प्रियास किया गया दूसरा सुरक्षा के नाम पर परिवार के सदस्यों के कपड़े तक बदलवा दिये गए और पहनने के लिए अपनी और से वस्त दिये गए शिजादव की माँ जो केवल साड़ी पहनती हैं उन्हें साड़ी की बजाए सलवार कुर्टा पहनने पर मजबूर किया गया अब आपने हैं उनकी पत्नी की बंदी चोड़ी और मंगल शूत भी उतरवा दिये गए यहां सुधार करना चाहती हैं केवल पत्नी के नई उनकी माते भी चुड़ी बंदी और मंगल शूत उतरवा दिया गया और यहां सदन में मुझसे कोई गलत बयानी न हो जाए इसलिए आज सुबह मैंने उनकी मासे दुबारा बात की और पूछा कि क्या आपकी भी बिंदी चूड़ी मंगल सुत उतरवाया था तो उन्होंने भरे गले से कहा कि जिस समय वो मंगल सुत उतरवा रही थी तो मैं यह कह रहे थी यह मेरा सुहात का चिन्ने इसे रहने दे मैंने कभी नहीं उतारा तो उसने यह का जी मैं ही तो मजबूरी है मुझे तो आडर है आडर का पालन करना और उसके बाद जो उन्होंने मुझे कहा कि बैचते ही कुल भूशन ने मुझसे का बाबा कैसे हैं क्योंकि मेरे माथे पे बिंदी और मेरे गले में मंगल सूतर ना होने के कारण उसे ये शक हो गया कि शायद उसके पीछे से कोई आशुब घट गया है और ये कहते कहते उनका गला भराया दोनों की मतब दोनों सुहागिनों को विद्वा के रूप में पती और बेटे के सामने पेश किया बेद्वी की इस से बड़ी इंतहा पाकिस्तान नहीं कर सकता है सभापती जी श्री जादव की माँ अपने बेटे से मराची में बात करना चाहती थी क्योंकि स्वाभाविक रूप से मा और बेटे के लिए अपनी मात्री भाशा में ही बात करना सुविधा जनक होता है कि तुश्री जादव की माँ को मराची में बातचीत करने की आज़त नहीं दी गई मीटिंग में साथ बेटी दो पाकिस्तानी अधिकारियों द्वारा लगातार उन्हें रोका गया और जब वो अपनी बात पर ढटी रही तो उनका इंटर कॉम बंद कर दिया गया ताकि वो आगे बातचीत ना कर सके सभापती जी भारत के डेप्टी हाई कमिशनर जो परिवार के साथ इस मुलाकात के लिए गए थे उनको बिना बताए परिवार के सदस्यों को पिछले दरवाजे से बैठक के लिए ले जाया गया इसलिए वो उनका ये स्वरूप नहीं देख पाए कि उनके वस्तर बजलवा दिये गए हैं उनके बिंदी चूड़ी मंगल सूतर उतरवा कर उन्हें मीटिंग में ले जाया जा रहा है वरना वो वहीं भी रोज जताते उनकी अनुपस्तिती में बैठक शुरू कर दी गई और थोड़ी देर में जब उन्होंने पूछताच की तब उनको बैठक के लिए ले जाया गया सभापती जी मुलाकार के बाद जो कार शीजाधव के परिवार और भारती राजनाई को ले जानने के लिए दी गई थी उसे जान बूज कर रोक कर रखा गया ताकि मीडिया को परिशान करने का एक और मौका मिल सके वो और व्यंग्यात्मक्ति पढ़िया कर सके और तरह तरह के कटाक्ष करके जाधव की मा और पत्नी को तंग कर सके सभापती जी शीजाधव की पत्नी के जूते मुलाकात से पहले उतरवा दिये गए थे और अपनी और से चपल देकर मीटिंग में भेजा गया था मीटिंग के खत्म होने के बाद उनके बार बार मांगने पर भी उनके जूते वापिस नहीं किये गए हमें लगता है कि पाकिस्तानी अधिकारी इसमें कोई शरारत करने वाले हैं जिसके बारे में हमने उन्हें कल भेजे गए नोट वर्बाल में सचेत कर दिया गया लेकिन सभापती जी हमारी आशन का सच साबित हो रही है अब दो दिन से टीवी में चल रहा है कभी कहते हैं जूते में कैमरा था कभी कहते हैं चिप थी कभी कहते हैं रिकॉर्डर था इससे ज्यादा एफसर्ड बात नहीं हो सकती सभापती जी इन्हीं जूतों को पहन कर जादों की पत्ने दो दो फ्राइट्स में गई है यहां से एर इंडिया में गई दुबई और वहां से एमिरेट्स की फ्राइट लेकर के वो गई इसलामाबाद चलिए आप कहें सकते के शायद एर इंडिया ने उसकी मदद कर दी होगी लेकिन एमिरेट्स जैसी फ्लाइट में जो दुबई से इसलामाबाद तक सफर कर सकी जब पूरा सिक्यूरिटी चेक हुआ वहा किसी को रिकॉरडर नजर नहीं आया किसी को चिप नजर नहीं आई किसी को लेकिन पाकिस्तान में पहुंचने के बाद और अगर उसमें चिप थी तो यह जो इतना बड़ा मीडिया का तमाशा ख़ड़ा कर रखा था उसी समय दिखाना चाहिए था कि इसके अंदर यह चिप है लेकिन अब शरारत करके दुष्ट प्रचार कर रहे हैं लेकिन मैं कहते हूं इस एपसरडिटी बियांड मेजर यह एक ऐसा जूट है जिसका परदाफाश एक सेकेंड में केवल इस बात से हो सकता है कि जिन जीतों को पहिन कर वो सिक्यूरिटी चेक पार कर गई वो जाके पाकिस्तान में उसमें रिकॉर्डर उनको दिखाई दे रहा है सभापती जी मुलाकात से लोटने के बाद उनकी मा और पत्नी ने मुझे बताया श्री कुल्भूश और जाधव काफी तनाव में दिख रहे थे और ऐसा लग रहा था कि वो बहुत दबाव में बोल रहे थे जैसे जैसे उनकी मुलाकात में बादचीत आगे बढ़ी ये स्पष्ट हो गया कि उनके कैद करने वालों ने उनको जो सिखा पढ़ा कर भेजा था वो वही बोल रहे थे और इसका उद्देश उनकी तथाकतित गत्विद्यों की जूटी दास्तान को सही साबित करना था को एक humanitarian gesture के तोर पर दिखा रहा है लेकिन सचाई तो ये है कि मानवता और सदभाव के नाम पर हुई मीटिंग में मानवता भी गायब थी और सदभाव भी गायब था इस मीटिंग में तो केवल जादव के परिवार वालों के मानवा धिकारों का उलंगन पर उलंगन ही हो रहा था और उन्हें भैभीत करने वाला एक बातावरण वहाँ पैदा कर दिया गया था जिसकी जितने निंदा की जाए उतना कम है इसलिए माननिय सभापती महोदे मैं पूर्ण विश्वास से कहती मुझे पूरा भरोसा है कि ये समूचा सदन और इस सदन के माध्यम से भारत के समस्त लोग एक स्वर से पाकिस्तान के इस अच्यंत अशिष्ट व्यवहार की पुर्जोर मिंदा करेंगे और शी जादो के पनवार के साथ हार इकसान भूसी प्रकश करेंगे बहुत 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 दनीवादा श्री गुलाम नभी आज़ाद, I have already appealed to all of you keeping in mind the sentiments and also sensitivity and also the future. People should be restrained and then should be very balanced. No speeches but only associating.